दोस्तों फिर से एक नए वीडियो में आपको स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो पे मैं आप लोगों को आभा कार्ड को मोबाइल से ऑनलाइन से आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं उसका कंप्लीट प्रोसेस दिखाने जा रहा हूं। लेकिन दोस्तों इससे पहले मैंने आभा कार्ड को ऑनलाइन से डाउनलोड करने के बारे में वीडियो बनाया था। उस वीडियो में जो प्रोसेस मैंने आपको दिखाया था वो प्रोसेस अभी चेंज हो चुका है। अभी एक नया प्रोसेस से आप आपका आभा कार्ड को मोबाइल से ही आप खुद डाउनलोड कर सकते हैं। उसका कंप्लीट प्रोसेस देखने के लिए दोस्तों इस वीडियो को आगे देखते रहिए। तो दोस्तों डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले तो दोस्तों आपके मोबाइल पे कोई भी एक ब्राउजर में आपको चले जाना है, जाके आपको टाइप करना होगा आभा नंबर। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने गूगल में जाके आभा नंबर टाइप किया। आभा नंबर टाइप करने के बाद में दोस्तों आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद में अभी आपको यहाँ पे थोड़ा नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद में देखिए आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा आभा नंबर। तो आपको ये आभा नंबर पे क्लिक करना है, नहीं तो दोस्तों आपको यहाँ पे ऊपर में आपको N D H M dot G O V dot in का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इसको भी आप गूगल में जाके सर्च कर सकते हैं। सर्च करके आपको आभा नंबर पे क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे देखिए आभा नंबर पे मैं क्लिक कर देता हूँ। आभा नंबर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे थोड़ा नीचे की ओर आ जाना होगा। तो इस पेज में आपको नीचे आ जाना है। नीचे आके आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा ऑलरेडी हैव आभा नंबर। तो दोस्तों क्योंकि आपको यहाँ पे अभी आभा कार्ड को डाउनलोड करना है इसलिए दोस्तों आपको यहाँ पे लॉगिन में क्लिक करना है। तो यहाँ पे जो लॉगिन का ऑप्शन है लॉगिन में क्लिक कीजिए। लॉगिन में क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे देखिए अभी आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यानी आपके आभा प्रोफाइल में लॉगिन होने के लिए आपको यहाँ पे दो तरह से आप लॉगिन कर सकते हैं। पहला है मोबाइल नंबर और दूसरा है आभा नंबर। अगर आप मोबाइल नंबर को सिलेक्ट करते हैं तो मोबाइल नंबर से अगर लॉगिन करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे अभी आपके आभा कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे I am not robot में क्लिक करके आपको कंटिन्यू करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे यानी आपके आभा कार्ड के साथ लिंक मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ जाएगा और ओटीपी एंटर करके आप लॉगिन कर पाएंगे और आपका आभा कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे। अगर दोस्तों आपके आभा कार्ड के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपके साथ नहीं है या आप देना नहीं चाहते तो दोस्तों आप नीचे आभा नंबर को सिलेक्ट करना होगा। आभा नंबर पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए आभा नंबर के जगह पे आपके आभा कार्ड के ऊपर 14 डिजिट का नंबर रहेगा, वो 14 डिजिट का आभा नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। आभा नंबर डालने के बाद में दोस्तों आपको नीचे ईयर ऑफ बर्थ में क्लिक करना है। ईयर ऑफ बर्थ में क्लिक करने के बाद दोस्तों अभी यहाँ पे आपको आपके आभा कार्ड बनाने का वक्त आपने जो डेट ऑफ बर्थ डाला था वो डेट ऑफ बर्थ का आपको ईयर यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना होगा। अगर आपके पास आभा कार्ड है तो आप आभा कार्ड में भी देख सकते हैं कि आपका डेट ऑफ बर्थ कौन सा डाला हुआ है। तो डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे में I am not a robot में क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको नीचे कंटिन्यू में क्लिक करना होगा। और यहाँ पे देखिए कंटिन्यू में जब क्लिक कर देते हैं तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा पासवर्ड। अभी दोस्तों आपके आभा कार्ड आपने जब बनाए थे उस वक्त आपका आभा कार्ड के लिए जो पासवर्ड आपने बनाया था वो पासवर्ड फिर से आपको यहाँ पे अभी एंटर कर देना होगा। अगर दोस्तों आपको पासवर्ड याद नहीं है तो दोस्तों नीचे में देखिए आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक नंबर है कि अगर आपके आधार कार्ड के साथ जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर अगर आपके पास है तो आपको पहला वाला ऑप्शन को चूज करना होगा, जो कि OTP on mobile number link with Aadhaar. अगर दोस्तों आपके पास आधार लिंक मोबाइल नंबर नहीं है, लेकिन आपके पास आभा कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर आपने रजिस्टर करवाया था वो मोबाइल नंबर अगर है आपके पास, तो दोस्तों आपको ये दो नंबर वाला जो ऑप्शन है link with your Abha number वाला ऑप्शन को चूज करना है। और उसके बाद जब आप इसको कंटिन्यू करेंगे तो आपको ओटीपी आ जाएगा उस मोबाइल नंबर पे और ओटीपी के थ्रू आप लॉगिन करके आभा कार्ड को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे ऊपर में जो पासवर्ड का ऑप्शन है पासवर्ड को सेलेक्ट करता हूँ, क्योंकि आभा कार्ड में जो पासवर्ड था वो पासवर्ड याद है, तो पासवर्ड वाला ऑप्शन को चूज करके यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। पासवर्ड एंटर करके दोस्तों आपको नीचे कंटिन्यू में क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे इसको कंटिन्यू में क्लिक कर देता हूँ और कंटिन्यू में क्लिक करते ही देखिए आपके प्रोफाइल लॉगिन हो चुका है। अभी यहाँ पे नीचे देखिए your Abha number card, यानी आपका आभा कार्ड यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों ये आभा कार्ड डाउनलोड करने से पहले अगर आपके आभा कार्ड में आप कुछ चेंज करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको ये बगल में साइड में आ जाना है। साइड में आके ये जो मेन्यू का ऑप्शन देखने को मिल रहा है मेन्यू में क्लिक करना है और ये मेन्यू में क्लिक करने के बाद देखिए नीचे एडिट डिटेल्स का ऑप्शन आ जाएगा आपको और एडिट डिटेल्स में क्लिक करना है। और एडिट डिटेल्स में क्लिक करने के बाद में देखिए दोस्तों अभी आपको यहाँ पे फोटो भी आप चेंज कर सकते हैं, चूज फाइल में जाके फोटो चेंज कर सकते हैं, आपके नाम में करेक्शन कर सकते हैं, या आपके डिस्ट्रिक्ट स्टेट को आप बदल सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे दोबारा आपका जो ईमेल आईडी भी अपडेट करा सकते हैं या आप आपका मोबाइल नंबर भी अपडेट करा सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे अभी आपको फिर से अपडेट हो जाने के बाद में आपको फिर से मेनू का बटन में क्लिक करना है। मेनू का बटन में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे your Abha number card में क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में दोस्तों इसको आप साइड में टच कीजिए। उसके बाद आपका आभा कार्ड यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और नीचे में देखिए डाउनलोड आभा नंबर कार्ड में क्लिक करना है। डाउनलोड आभा नंबर कार्ड में क्लिक करने के बाद देखिए डाउनलोड हो रहा है, तो आपको फिर से डाउनलोड में क्लिक कर देना है और डाउनलोड में क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है और यहाँ पे मैं ओपन में क्लिक करता हूँ और ओपन में क्लिक करके देखिए इस तरह से आपका जो आभा कार्ड है, आभा कार्ड आपका मोबाइल पे डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो के जरिए आपको आभा कार्ड डाउनलोड करने का जो प्रोसेस है उस प्रोसेस के बारे में आपको पता चल चुका है। और दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि आपको इस तरह का नया नया वीडियो मिलता रहे।